आंकड़े की जड़ की मिट्टी ले आना और बुध ग्रह हो जाएगा मजबूत। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आप सभी का Shivpuran Ke Upay में। देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। पहले बता देता हूँ कि ये उपाय केवल और केवल बुधवार के दिन ही आपको करना है। जैसा कि आज बुधवार है तो आज के दिन भी आप ये सुंदर सा प्यारा सा चमत्कारिक उपाय कर सकते हैं। देखिए, बुधवार के दिन दो विशेष उपाय आपको करना चाहिए। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। देखिए, एक उपाय होगा पांच हरी इलायची वाला उपाय, जो कि आपके बुध ग्रह को मजबूत करेगा। साथ ही साथ दूसरा जो उपाय होगा वो आंकड़े की जड़ में एक विशेष चीज डालना है जिससे बुध ग्रह मजबूत होगा। देखो, ये दोनों उपाय बुध ग्रह को मजबूत करने के लिए हैं और आज के इस पूरे वीडियो में हम केवल और केवल दो उपाय के बारे में बात करेंगे। ये दोनों उपाय पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बहुत ध्यान से इन उपायों को समझना और एक एक करते हुए इन उपायों को हम बताएंगे। देखिए, ग्रहों में सभी ग्रह किसी न किसी चीज़ का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसी प्रकार से बुध ग्रह जो होते हैं वो बुद्धि और विकास के कारक ग्रह हैं। अगर आपके घर में आपके जो बच्चे हैं उनको वो पढ़ने लिखने में कमज़ोर हैं या आपका व्यापार जो है वो कमज़ोर चलता है, इसका मतलब ये है कि बुध ग्रह आपका कमज़ोर है। बुध को ग्रहों का राजकुमार कहते हैं। अगर कुंडली में बुध की स्थिति अगर सही होगी ना तो जीवन में किसी भी चीज़ में आपको कोई भी कमी का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। तो बुधवार का दिन भगवान गणेश को समर्पित होता है। ग-, भगवान गणेश को हम कहते हैं विघ्नहर्ता, जो कि हमारे जीवन के विघ्नों को दूर करते हैं। इसीलिए इस दिन आपको कुछ ना कुछ आसान से उपाय करने चाहिए जीवन में सुख समृद्धि जो कि लेकर के आते हैं। इस दिन आप जो भी उपाय करेंगे आपके कारोबार में, आपके तर-, अ, कार्य में तरक्की ही आपको मिलेगी। तो देखो, बुधवार का दिन प्रथम पूजनीय गणेश जी का होता है, तो इसीलिए आपको पांच हरी इलायची वाला उपाय आपको जरूर करना है। बुध की स्थिति सही नहीं होने से मानसिक तनाव होता है, शारीरिक परेशानियां होती हैं, आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। और बुधवार के दिन अगर आप ये उपाय करते हैं केवल और केवल बुधवार के दिन, तो का-, तो करियर और कारोबार दोनों में आपको तरक्की मिलती है और गणेश जी का आशीर्वाद भी मिलता है। तो सबसे पहला जो उपाय होगा वो होगा इलायची। पांच इलायची लेना है, किस प्रकार से उपाय करना है समझना।
बुधवार के दिन अगर आप पांच इलायची का, साबुत इलायची का उपाय करते हैं तो आपके जीवन में गणेश जी का आशीर्वाद मिलता है। साथ ही साथ बुध ग्रह से जुड़े संबंधित जो भी दोष हैं उनसे भी आपको राहत मिलती है। जिन जातकों की कुंडली में बुध ग्रह से जुड़े दोष हों तो वो व्यक्ति हमेशा उसके शरीर में प्रॉब्लम रहेगी, उसको आर्थिक और मानसिक परेशानियों से गुजरना पड़ेगा। इन सभी को दूर करने के लिए केवल आपको एक इलायची का अचूक उपाय करना है।
विघ्नहर्ता गणेश जी को प्रसन्न करना बहुत ही आसान है। अगर आपने उनको प्रसन्न कर लिया तो आपके जीवन से बुध ग्रह से जुड़ा दोष जो भी है वो समाप्त हो जाएगा। केवल आपको पांच इलायची से उपाय करना है। देखिए, बुधवार के दिन आप किस प्रकार से इलायची का उपाय कर सकते हैं। यदि आज नहीं कर पाए तो अगले बुधवार को कर लेना, लेकिन बुधवार को ही ये उपाय आपको करना चाहिए। आपको पांच इलायची लेना है। आपके घर में गणेश जी की फोटो या मूर्ति तो होगी। आपको क्या करना है, एक लाल कपड़े के ऊपर गणेश जी की फोटो या मूर्ति रखनी है और उनके सामने पांच साबुत इलायची रख देनी है और उसके बाद आपको एक दीपक रखना है। दीपक के अंदर आप घी भी डाल सकते हैं, तेल भी डाल सकते हैं, जो आपको लगे वैसा आपको घी का दीपक प्रज्वलित करना है। सबसे पहले आपको सिंदूर से गणेश जी को तिलक करना है। सिंदूरम शोभनम रक्तम सौभाग्यम सुखवर्धनम शुभदम कामदम चेव सिंदूरम प्रतिग्रहताम। इस मंत्र का आपको जाप करना है, इस श्लोक का आपको जाप करना है और गणेश जी को सिंदूर से आपको तिलक करना है। दूसरी बात यह है कि आप जो भी दीपक जला रहे हैं उसके अंदर भी आपको हल्का सा सिंदूर डाल देना है। ध्यान रखिए, नारंगी सिंदूर ही आपको डालना है। और अब क्या करना है, आपको जो पांच इलायची रखी है, पांचों इलायची पर आपको एक एक टिक्की सिंदूर की लगानी है। ओम गण गणपते नमः। आपको सबसे पहले ओम गण गणपते नमः इस मंत्र का 108 बार जप करना है और उसके बाद सबसे पहली जो इलायची है उस पर आपको तिलक करना है। फिर दूसरी बार ओम गण गणपते नमः इस मंत्र का वापस से 108 बार जप करना है। फिर वापस से आपको दूसरी वाली इलायची पे तिलक करना है। इस प्रकार 108 108 पांच बार आपको मंत्र का जाप करना है और पांचों इलायची पर आपको तिलक करना है। ध्यान रखिए, थोड़ा सा समय लग सकता है, लेकिन ये बहुत ही अचूक उपाय है। निश्चित ही आपके जीवन से जो भी बुध ग्रह से जुड़े जो भी दोष हैं उन सभी को दूर करेगा। अगर आपकी बुद्धि तेज होगी तो आपको हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी और विघ्नहर्ता गणेश जी की कृपा से सभी विघ्नों का क्षय हो जाएगा। ध्यान रखें, अब आपको क्या करना है, जो दीपक है दीपक से गणपति जी की आपको आरती करनी है। अब पांच जो इलायची है उसमें से जो एक इलायची है वो गणपति जी के सामने ही आपको रखी रहने देनी है, उनके चरणों में आपको रख देनी है। अब आपके पास चार इलायची बची, चार इलायची में से दो इलायची आपको पर्स में रख देनी है, एक इलायची का सेवन आपको कर लेना है। ध्यान रखें, आज के दिन आप इलायची खाते हैं ना तो इससे बुध ग्रह से जुड़े दोषों से आपको राहत मिलती है। अब आपके पास एक इलायची बची, वो इलायची आप किसी भी गणेश जी के मंदिर में जा करके गणेश जी को आप समर्पित करके आ जाए, भंडार के ऊपर रख दे, कहीं पर भी आप वो रख करके आ जाए। ठीक है, जब भी आप वो इलायची रख रहे होंगे तब गणेश जी से प्रार्थना करनी है कि जीवन में आ रहे जितने भी विघ्न हैं उन्हें दूर करने की आपको प्रार्थना करनी है। ध्यान रखिए, जो दो इलायची आपने पर्स के अंदर रखी है उनको भी आपको ग्रहण करना है, लेकिन आप वो कब ग्रहण करेंगे? जैसे कि कई बार होता है ना कि किसी कार्य के लिए आप जा रहे हैं और आप चाहते हैं कि उसमें बिना बाधा के वो पूर्ण हो जाए, तो आपको उस समय गणेश जी का नाम लेकर के गणेश जी से प्रार्थना करनी है और विघ्नों को दूर करने की प्रार्थना करनी है और उसके बाद आपको वो इलायची आपको ग्रहण कर लेनी है। ध्यान रखें, हर एक इलायची पर आपने 108 108 बार गणेश जी के मंत्रों का जाप करा है, तो वो इलायची जो है वो पवित्र हो गई है, मंत्रित हो गई है और वही इलायची आपको ग्रहण करनी है। और अगर आप ये मंत्रित इलायची जो आपके पर्स में रखते हैं तो आपका जो पर्स है कभी भी खाली नहीं रहता और उसके अंदर बढ़ोतरी होती है। तो इस प्रकार से ये आपको अद्भुत उपाय करना है।
देखिए, ये हो गया पहला उपाय। अब हम बात करेंगे दूसरे विशेष उपाय की, जो कि आपको आंकड़े की जड़ किस प्रकार से घर पर लेकर के आनी है, उसकी विधि बिल्कुल ध्यान से समझना।
आंकड़े की मिट्टी से आपको बहुत ही अचूक उपाय करना है। ये उपाय उन लोगों को करना चाहिए जिन लोगों के घर में कुछ ज़्यादा ही संकट हो, कोई ज़्यादा ही विपदा हो, बार बार कोई ना कोई विपदा आती रहती हो, तो उन लोगों को ये उपाय करना चाहिए, क्योंकि गणेश जी की कृपा प्राप्त करने के लिए इस दिन आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए, ताकि गणेश जी के साथ साथ माता लक्ष्मी का भी आपको बुधवार के दिन आशीर्वाद मिल पाए। देखिए, बहुत ही आसान सा उपाय है। करना क्या है, आज के दिन आपको 11 चावल के दाने लेना है, टूटे हुए नहीं लेना है, खंडित नहीं लेना है, आके चावल के दाने लेना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आप किसी भी मंदिर में जाएं जहां पर आंकड़े का पेड़ हो, वहां पर आपको जाना है, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, आपका जो मुख होगा होगा वो दक्षिण और पूरब की दिशा में होगा या तो उत्तर की दिशा में होगा। देखिए बिल्कुल ध्यान से समझना, दक्षिण और पूरब यानी कि अग्निकोण में आपका मुख होना चाहिए। अगर अग्निकोण में मुख नहीं कर पाते हैं तो आपको उत्तरमुखी होकर के ये उपाय करना है, ठीक है। अब आप जो 11 चावल के दाने लाए हैं वो, वो आपको आंकड़े की मिट्टी में डालना है। इदम अक्षतम ओम गण गणपते नमः, इस मंत्र का जाप करें और एक चावल का दाना डालें। वैसे ही 11 बार मंत्रों का जाप करें और 11 चावल के दाने डाल दें, ठीक है। और अब आप आंकड़े के पेड़ को आप सीधे हाथ से हाथ लगाएं और आपकी जो भी मनोकामना है, जो भी इच्छा है, जो भी विपदा है, उसे दूर करने की आपको प्रार्थना करनी है। अब बिल्कुल ध्यान से समझना, जहां पर आपने चावल के दाने डाले हैं जिस मिट्टी के ऊपर, वहां की मिट्टी आपको थोड़ी सी लेकर के आ जानी चाहिए। अब आपको क्या करना है, आपके घर में आना है और आपको एक कटोरी के अंदर जल भरना है और उसके अंदर ये मिट्टी डाल देना है, ठीक है। इसको बिल्कुल हिला दें, मिट्टी और जो चावल है इसे बिल्कुल हिला दें। आपके घर के सबसे मुख्य द्वार पर आपको इसका छिड़काव करना है, ओम गण गणपते नमः या श्री गणेशाय नमः का जाप करते हुए, ठीक है। विघ्नहर्ता गणेश जी आपके घर से सारी विपदा को दूर करने वाले हैं। देखिए अब आपको क्या करना है, आपके घर में जितनी भी गणेश जी की मूर्तियां हैं, जितनी भी फोटो हैं, उनके ऊपर वहां पर उनके गणेश जी के चरणों में आपको ये मिट्टी मिश्रित जो पानी है ये आपको उनके चरणों में लगाना है, ठीक है। और विघ्नहर्ता से प्रार्थना करनी है कि आपके घर से विपदा को दूर करे। ध्यान रखें, इस प्रकार से ये उपाय करते हैं ना आप, तो आपके घर में रही हुई जितनी भी फोटो है, जितनी भी मूर्तियां हैं, उनका तेज बढ़ता है। अगर वो मूर्तियां सुस्त हो जाती है, यानी कि उनका जो प्रभाव है वो कम पड़ जाता है, तो इस उपाय को करने से उनका वापस से तेज बढ़ता है और आपके घर से सारी नकारात्मक शक्तियां दूर हो जाती है और आपके जीवन में जो भी विघ्न आते हैं वो सब दूर हो जाते हैं। तो इस प्रकार से ये पूरी क्रिया आपको करना है। देखिए ये जो उपाय है आप सुबह से लेकर के रात्रि तक आप कभी भी कर सकते हैं।
तो देखो ये हो गया दूसरा उपाय। तो आज की इस पूरे वीडियो में हमने दो बहुत ही प्यारे से उपाय के बारे में आपको बताया है।
अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में एक बार पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।